हेलो गुड इवनिंग बच्चों, वेलकम टू Doubtnut लाइव। तो बच्चों कैसे हैं आप सभी? आई एम श्योर कि सब हो फिट और हेल्दी, और अब तो आपकी प्रिपरेशन लगभग लगभग पूरी हो गई है एग्जाम की। और हम आज क्या करने वाले हैं, देखो आपकी प्रिपरेशन में हम चैप्टर को रिवाइज करेंगे पूरा, पूरी एक क्लास में हम पूरा एक चैप्टर रिवाइज कर लेंगे। और आपको बच्चों उसमें कोई भी प्रॉब्लम है तो आप पूछ सकते हैं, और अगर कोई ऐसा टॉपिक है जो आपको कम समझ आता है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, ताकि मैं अगली क्लास में उस टॉपिक को एक्सप्लेन कर सकूँ। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं और देखते हैं कि आज का हमारा क्या टॉपिक है और कौन सा चैप्टर है। तो फर्स्ट है आज हमारा जो चैप्टर है बच्चों, वो फर्स्ट चैप्टर ही है नोइंग आवर नंबर्स, मतलब जो हमारे नंबर्स हैं उनके बारे में जानना। ठीक है, तो फर्स्ट चैप्टर आज हम पढ़ेंगे और देखेंगे कि उसमें कौन-कौन सी चीज़ें हैं और कैसे-कैसे आप उसको सॉल्व करोगे। ठीक है, तो बड़ा बेसिक सा चैप्टर है और अगर आपको कोई उसमें प्रॉब्लम है तो बताना है आपको कमेंट बॉक्स में। ठीक है, चलिए शुरुआत करते हैं अपनी क्लास की। और जैसा कि आपको पता है कि क्लास की शुरुआत बच्चों हमेशा किसके साथ होती है, क्विज के साथ, है ना। तो चलिए देखते हैं कि फर्स्ट क्विज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है आज हमारे पास। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is greatest, मतलब ए जो नंबर दे रखे हैं ए बी सी डी, इसमें से जो सबसे बड़ा नंबर है वो आपको बताना है। तो ये एक तरह से आपकी थोड़ी प्रीवियस नॉलेज की चेकिंग है कि आपको क्या पता है कि कौन सा नंबर बड़ा है, कौन सा छोटा है, या फिर आप कैसे आइडेंटिफाई करते हैं नंबर्स को। तो बताइए which of the following is greatest. चलिए उसके बाद हम देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड है which of the following is smallest. आपको बताना है कि इनमें से सबसे छोटा नंबर कौन सा है। तो ध्यान से देखिए नंबर को, क्योंकि जो चारों नंबर हैं उनमें चारों में ही थ्री डिजिट्स हैं। तो अब आपको देखना है कि कौन सा बच्चों यहाँ से बड़ा है और कौन सा छोटा है। चलिए बताइए बच्चों क्या यहाँ से आपका ऑप्शन रहेगा। चलो नेक्स्ट है हमारे पास which of the following is largest number of four digit. यहाँ से आपको बताना है कि कौन सा फोर डिजिट नंबर है, मतलब फोर डिजिट तो सारे ही है पर ग्रेटेस्ट कौन सा है इसमें से वो बताना है आपको। तो चलिए बताइए बच्चों कि इसमें कौन सा ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर है।
तो ध्यान से आपको नंबर्स को देखना बच्चों, बताइए फिर देखकर ध्यान से फिर आपको ऑप्शन टिक करना है, ठीक है। तो चलिए ये हुए क्वेश्चंस हमारे। अब आंसर जैसा कि आपको पता ही है, ग्रेटेस्ट नंबर नहीं पता तो मैच करना। सबसे पहले तो ये देखना होता है कि नंबर ऑफ डिजिट्स किसमें ज़्यादा है, ठीक है। तो जिसमें नंबर ऑफ डिजिट्स ज़्यादा है ऑब्वियसली वो बड़ा है। अगर फिर ऐसा कोई केस आ जाए जिसमें नंबर ऑफ डिजिट्स बराबर हो तो फिर आप कंपेयर करोगे कि किसकी कौन सी डिजिट बड़ी है और उसमें आप फर्स्ट प्लेस से स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। जो उसकी हाईएस्ट प्लेस है उससे आप कंपैरिजन स्टार्ट कर दोगे। अब यहाँ पे देखें हम, ये 4 डिजिट है, ये 2 है, ये 3 है, ये 2 है। तो यहाँ तो डिजिट्स को देखकर ही साफ क्लियर हो रहा है कि 4 डिजिट नंबर जो है वो ही सबसे बड़ा है। तो ग्रेटेस्ट हुआ बच्चों यहाँ से ऑप्शन ए, ठीक है, 7778। अब चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड में है which of the following is smallest. तो स्मॉलेस्ट में क्या होता है, जिसमें कम नंबर ऑफ डिजिट्स हैं वो स्मॉलेस्ट हो गया। बट यहाँ जितने भी ऑप्शन हैं उनको देखकर हमें क्या लग रहा है कि चारों में ही क्या है, तीन तीन डिजिट है, तीन तीन डिजिट है, तो थोड़ा सा मुश्किल है कि कंपेयर कैसे करें। तो इसमें बच्चों आपको फर्स्ट डिजिट देखनी है सबकी, ठीक है। अगर बाय चांस फर्स्ट भी ऐसे सेम हो ना, जो हाईएस्ट डिजिट है, हाईएस्ट उसका प्लेस पे जो नंबर है वो अगर सब में बराबर है तो फिर हम सेकंड प्लेस देखेंगे, फिर थर्ड देखेंगे, फिर फोर्थ देखेंगे। अगर ऐसे सेकंड भी बराबर हो तो थर्ड, थर्ड भी बराबर है तो फोर्थ, फोर्थ भी बराबर है तो फिफ्थ देखेंगे। बट यहाँ पे तो बहुत ध्यान से ऑब्जर्व करके आपको पता चल रहा है कि फर्स्ट नंबर जो है वो हर किसी में डिफरेंट डिफरेंट है, है ना। यहाँ पर है 8, ये है 7, यहाँ है 5, यहाँ है 9। तो सबसे छोटा इनमें से कौन सा है, 5। तो 578 यहाँ से क्या हुआ, स्मॉलेस्ट नंबर, ठीक है। तो करेक्ट हमारा ऑप्शन क्या हुआ यहाँ से, correct option, option C. Next है हमारे पास which of the following is the largest number of 4 digit. 4 digit जो नंबर है उसमें से हमें बताना कि ग्रेटेस्ट कौन सा है। अब देखो यहाँ पर है हमारे पास 4 डिजिट, ये सारी ही क्या है, 4 डिजिट है, लेकिन इनमें से सबसे ग्रेटेस्ट जो नंबर है वो है 9999, क्योंकि उसके बाद अगर इसमें 1 भी ऐड कर दिया जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, 5 डिजिट नंबर, जो कि स्मॉलेस्ट 5 डिजिट नंबर होगा। तो बच्चों यहाँ से करेक्ट ऑप्शन क्या है हमारा, ऑप्शन बी 9999, ठीक है, ग्रेटेस्ट 4 डिजिट नंबर। तो अब आपके ये 3 क्वेश्चंस थे, तो देखते हैं जरा 3 में से कितने हैं सबके। 3 में से 3 तो ऑब्वियसली सबके होंगे, है ना, क्योंकि मार्च स्टार्ट हो गया है, फुल तैयारी आप लोगों की हो चुकी है, और ये चैप्टर भी क्योंकि आपका इजी है, अगर आपको आता है तो आपके फुल नंबर इसमें आएंगे, ठीक है। अब फटाफट से मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए ज़रा किस किस के 3 आउट ऑफ 3 हैं और किसने जल्दबाजी में गल-, गड़बड़ कर दी होगी। मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको आता नहीं इसलिए गड़बड़ हो गई, जल्दबाजी में हो सकता है गड़बड़ आपने करी हो किसी क्वेश्चन में। तो बताओ फटाफट से किसका आंसर सही है, तीनों के तीनों किसके सही हैं।
चलिए बताइए, जल्दी से बताइए कमेंट बॉक्स में फटाफट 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 से, फिर हम शुरुआत करें अपनी क्लास की। और ऐसे ऐसे क्वेश्चन आज करेंगे, क्वेश्चन टॉपिक देखेंगे जिसमें आप गलतियां करते हो, ठीक है। चलो फर्स्ट है कंपेयरिंग नंबर्स। कंपेयरिंग नंबर्स क्या है, हमने अपनी प्रीवियस क्लासेस में भी पढ़ा है और हमारी जो सिक्स क्लास की शुरुआत है, ये फर्स्ट चैप्टर है नोइंग आवर नंबर, तो इसमें जो फर्स्ट चैप्टर है कहीं ना कहीं वो हमारी जो प्रीवियस क्लास है उसी के ही टॉपिक हैं, बट थोड़े से एक्सटेंडेड रूप में, है ना, क्योंकि फिफ्थ वाले सारे टॉपिक तो दे नहीं सकते, तो उन्हीं टॉपिक्स को क्या किया हुआ है, थोड़ा सा एक्सटेंड किया हुआ है। तो कंपेयरिंग नंबर्स हम बहुत छोटी क्लासेस से पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन वहाँ पर नंबर भी छोटे थे, क्लास छोटी थी, तो जैसे जैसे बड़े होते जाओगे नंबर भी बड़े होते जाएंगे, है ना। तो यहाँ पर अगर आप इसको कंपेयर करें, कंपेयर का मतलब है दो तरह से कंपेयर कर सकते हैं। एक तो आप ये देख सकते हैं कि कौन सा छोटा है, दूसरा ये देख सकते हैं कि कौन से बड़े हैं, यानी कि दो तरह से इनको अरेंज कर सकते हैं, असेंडिंग ऑर्डर में और डिसेंडिंग ऑर्डर में, ठीक है, कंपेयर करते हुए। तो अगर हम असेंडिंग ऑर्डर देखें, अब ये बताओ कि असेंडिंग ऑर्डर सबको पता है ना क्या होता है, असेंडिंग ऑर्डर। असेंडिंग ऑर्डर में इनको अरेंज कर लेते हैं कंपेयर करते हुए। तो असेंडिंग ऑर्डर में हम क्या लिखते हैं, स्मॉलेस्ट, जो सबसे छोटा नंबर होता है ना, स्मॉलेस्ट टू हम जाते हैं ग्रेटेस्ट की तरफ। किसकी तरफ जाते हैं, ग्रेटेस्ट की तरफ। तो स्मॉलेस्ट के लिए बच्चों, क्योंकि यहाँ पर सारी ही जो, जो नंबर है सब में नंबर ऑफ डिजिट्स क्या है, डिफरेंट डिफरेंट है। फर्स्ट में क्या है, टू है, फिर थ्री है, फिर फोर है, फिर फाइव है। तो नंबर ऑफ डिजिट्स ही जब अलग-अलग हैं तो जिसमें कम नंबर ऑफ डिजिट्स हैं वो छोटा नंबर है। तो यहाँ पर सबसे स्मॉलेस्ट जो नंबर है वो है 92, फिर है 392, 400, 4456 और 89,742। बाई चांस ये लगे भी उसी ऑर्डर में हुए थे, स्मॉलेस्ट टू ग्रेटेस्ट में। अब इसको रिवर्स करना हो, मतलब हमें निकालना हो डिसेंडिंग ऑर्डर में, तो डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए बच्चों हम क्या करेंगे, ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट। क्या करेंगे डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए, डिसेंडिंग ऑर्डर के लिए हम करेंगे ग्रेटेस्ट टू स्मॉलेस्ट, ठीक है, सबसे बड़े से सबसे छोटा। तो सबसे बड़ा नंबर कौन सा, 89,742, उसके बाद 4,456, फिर 392 और फिर 92। तो ये क्या हो गया, डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है।
तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं कि आपको अरेंज करना होता है असेंडिंग में और डिसेंडिंग में। कई बार क्या होते हैं, नंबर्स आपके पास बड़े होते हैं और हो सकता है कि शुरू के दो नंबर सब में बराबर हो, तो बच्चों अगर दो बराबर हैं तो थर्ड से स्टार्ट कर देना, थर्ड में देख लेना कि स्मॉलेस्ट कौन सा है, ग्रेटेस्ट कौन सा है, थर्ड भी सेम हो तो फोर्थ देख लेना, ठीक है। तो इसी तरह अपने नंबर्स को अरेंज करना है। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास make the greatest and smallest four digit number. इस तरह का भी एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है। आपको कुछ डिजिट्स दे दी जाती हैं और उन डिजिट्स को यूज करते हुए आपको नंबर बनाना होता है। अब यहाँ पे जैसे फोर डिजिट दे रखी हैं, फोर ही क्या है, आपको फोर डिजिट नंबर बनाना है। कई बार फाइव डिजिट दे रखी है, फाइव डिजिट नंबर बनाना है। कई बार फोर डिजिट हो जाती है और आपको बनाना फाइव डिजिट नंबर हो जाता है। उसमें स्पेसिफिकली लिखकर भी दे देते हैं कि कोई एक डिजिट दो बार आप रिपीट कर सकते हैं, है ना। सिक्स पूछे तो फिर कोई एक डिजिट को दो बार रिपीट करो या तीन बार करो या किसी दो को रिपीट कर सकते हो, तो वो अलग-अलग सिचुएशन गिवन होती है कई बार। यहाँ पर हमारे पास चार डिजिट हैं और हमें फोर डिजिट नंबर ही बनाना है। तो सबसे पहले देखो ग्रेटेस्ट को देखना ध्यान से। ग्रेटेस्ट नंबर मतलब बड़ा नंबर कैसे बनाएंगे। ये स्पेशली यहाँ पे ज़ीरो वाला नंबर लिया गया है क्योंकि ज़ीरो वाले नंबर में ही ज़्यादातर क्या होती है, गड़बड़ होने के चांसेस रहते हैं। अब ग्रेटेस्ट बनाने के लिए जो सबसे बड़ा नंबर है ना, जितनी भी डिजिट दे रखी है उसमें बच्चों जो सबसे बड़ा नंबर है वो लिख लो। सबसे बड़ा इनमें से है फाइव, तो हमने लिखा फाइव, फिर लिखेंगे हम फोर, फिर लिखेंगे थ्री और फिर लिखेंगे ज़ीरो। तो एक तरह से हमने क्या किया, डिसेंडिंग ऑर्डर में लिख दिया जो हमें डिजिट गिवन थी, ठीक है। तो हमारा क्या बन गया, ये ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर हमारा बन गया। अब बारी आती है स्मॉलेस्ट की। किसकी बारी आती है? स्मॉलेस्ट फोर डिजिट नंबर की। अब स्मॉलेस्ट फोर डिजिट में कुछ बच्चे ज़्यादा एक्टिव होते हैं या फिर वो बिना सोचे समझे क्या लिख देते हैं कि जैसे ग्रेटेस्ट में हमने बड़े से छोटा लिखा तो स्मॉलेस्ट नंबर लिखने के लिए छोटे से बड़ा लिख दो, है ना, और फटाफट से क्या लिख देंगे, जीरो थ्री फोर फाइव। और ये जब वो लिख देंगे बच्चों ये हो जाएगा रॉन्ग। रॉन्ग क्यों होगा? क्योंकि इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, इस आंसर को, ये तीन डिजिट बन गया है नंबर, इसको रीड करोगे तो ये क्या आएगा, थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव। क्या बनेगा ये, थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव बनेगा। हमें थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव थोड़ी बनाना था, हमें हंड्रेड थोड़ी बनाना था, हमें तो फोर डिजिट बनानी थी। तो फोर डिजिट में तो चार डिजिट होनी चाहिए, मतलब थाउजेंड आना चाहिए कहीं ना कहीं। तो ये क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। तो ज़ीरो अगर आपके पास है तो आप ज़ीरो को सेकंड प्लेस पर लाएंगे, ठीक है, जो सबसे छोटा नंबर है ज़ीरो के बाद।
ज़ीरो तो ऑब्वियसली है ही छोटा, लेकिन ज़ीरो के बाद जो छोटा नंबर है वो पहले लिखेंगे। तो यहाँ से थ्री फोर फाइव में थ्री है छोटा तो थ्री लिखा हमने, फिर हम लिखेंगे ज़ीरो, फिर हम लिखेंगे फोर और फिर हम लिखेंगे फाइव। तो ये बनेगा हमारा number, smallest four digit number जो इन डिजिट्स को यूज करके बना है। ठीक है, ध्यान रहेगी बात। क्या बनेगा हमारा यहाँ से three zero four five, four digit number. ठीक है, चलिए आगे बढ़े। ये हो गया दूसरी तरह का क्वेश्चन जो इस चैप्टर से आपसे पूछे जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है हमारे पास बच्चों, आपके पास ये जो टेबल होती है, यानी कि नंबर को इंडियन सिस्टम में लिखना या रीड करना या फिर कॉमा लगाना और इंटरनेशनल सिस्टम में, या तो आपको ऐसे दे दिया जाता है कि आपको कोई एक नंबर दे दिया जाता है, इसमें इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग कॉमास लगाइए, है ना, या फिर इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग कॉमा लगाइए, या फिर उसको वर्ड्स में लिखिए, है ना, यही बनते हैं। तो सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि जो इंडियन सिस्टम है उसमें कितने पीरियड्स हैं या कितने कितने गैप के बाद है। तो देखो इसमें है वंस, थाउजेंड्स, लैख और करोड़। वंस के अंडर आते हैं तीन, वंस, टेंस, हंड्रेड, और थाउजेंड जो है उसके अंडर क्या है दो, कौन कौन से, टेन थाउजेंड और थाउजेंड। लैख के अंदर भी लैक्स और टेन लैक्स, उसी तरह करोड़ के अंडर करोड़ और टेन करोड़। ठीक है, तो अगर हम इसमें कॉमा लगाते हैं इंडियन सिस्टम में तो जो फर्स्ट यहाँ पे पीरियड है वो three one two three, three है ना, ये पूरा वंस वाला पूरा है, तो पहला जो कॉमा लगेगा वो थ्री के बाद, फिर इस वाले पीरियड में थाउजेंड जो पीरियड है इसके अंडर दो आते हैं, टेंस और थाउजेंड, तो दो के बाद कॉमा लगेगा, फिर दो के बाद और फिर दो के बाद, क्योंकि लैक्स के अंदर भी दो हैं, टेन लैक्स और लैख, और करोड़ के अंडर भी टू हैं, टेन करोड़ और करोड़। तो अगर हमें इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग इसमें कॉमा लगाना है तो हम राइट से स्टार्ट करेंगे और जो बिल्कुल राइट में है वहाँ से तीन डिजिट छोड़कर कॉमा लगाएंगे, जो कि वंस पीरियड को करेगा डिनोट, और उसके बाद टू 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 के बाद कॉमा लगाते जाएंगे। तो नंबर लिखें ज़रा, नंबर है six five three two seven five eight two nine. तो इंडियन सिस्टम की बात हो रही है तो आप तीन छोड़ के एक बार कॉमा लगाओ और फिर टू टू करते हुए क्या लगा देंगे, कॉमास लगा देंगे।
और अगर इसको रीड करना हो तो इसकी प्लेस आपको पता होना चाहिए, जैसा कि हम अपनी क्लास में कर भी चुके थे। क्या प्लेस है इसके? ये है वंस, यहाँ है टेंस, फिर है आपका हंड्रेड, फिर है यहाँ पर थाउजेंड, यहाँ पर है क्या टेन थाउजेंड, फिर लैख, फिर टेन लैख, फिर करोड़, फिर टेन करोड़। तो अगर इसको रीड करना हो तो sixty five crore thirty two lakh seventy five thousand eight hundred twenty nine. ठीक है, तो ये हमारा कौन सा सिस्टम हुआ? ये हुआ इंडियन सिस्टम। ठीक है, इंडियन सिस्टम के according, Indian system of numeration इसको बोलते हैं कि इंडियन सिस्टम के अकॉर्डिंग कॉमा लगाना और उसको रीड करना। अब इंटरनेशनल सिस्टम क्या है? देखो इंटरनेशनल सिस्टम में थ्री थ्री के पीरियड्स बने होते हैं। किस किस के बने होते हैं? थ्री थ्री के पीरियड्स। तो इसमें ना कोई लाख होता है ना कोई करोड़ होता है। पहला तो रहेगा वंस, जैसा कि हमारा इसमें वंस था। दूसरा थाउजेंड्स रहेगा, इसमें हमारा थाउजेंड्स था। थर्ड जो हो जाएगा वो हो जाएगा मिलियंस। क्या हो जाएगा? मिलियंस। और कितने कितने के ग्रुप रहेंगे इन पीरियड्स के नीचे? थ्री थ्री के। वंस के नीचे भी three, ones, tens, hundred, thousand के नीचे भी three, thousand, ten thousand, hundred thousand, और मिलियन के नीचे भी थ्री, मिलियन, टेन मिलियन और हंड्रेड मिलियन। ठीक है, तो अगर इसी नंबर को हमें इंटरनेशनल में अगर आपको कहा जाए कि आप कॉमा लगाइए और उसको रीड करिए या राइट करिए, तो आप कैसे लिखेंगे? देखो six five three two seven five eight two nine ये नंबर है। तो थ्री थ्री करके आपको क्या लगा देना है? कॉमा लगा देना है। तो हमने लगाया यहाँ पर थ्री और यहाँ पर थ्री, ये कॉमा लग गए थ्री थ्री के बाद इंटरनेशनल सिस्टम में। ठीक है, ये कौन सा सिस्टम है? International system, international system of numeration. और अगर इसको रीड किया जाए तो रीड करना जैसा कि आपको आता ही है, क्या करेंगे इसको? Six hundred fifty three million two hundred seventy five thousand eight hundred twenty one. ये जो तीनों नंबर है ना, इनको एक साथ रीड करना है क्योंकि ये मिलियन की कैटेगरी में है। किसकी में है? मिलियंस की कैटेगरी में है। तो हम इनको कैसे रीड करेंगे? देखो ये एक पीरियड हो गया यहाँ से, ये दूसरे पीरियड के अंदर है और ये तीसरे में, मतलब ये वंस वाला है, ये थाउजेंड्स है और ये मिलियंस है। तो इसको हम करेंगे six hundred fifty three million two hundred seventy five thousand eight hundred twenty one. ठीक है, कॉमा लगाने की बात आए तो इंडियन में पहले तीन और फिर टू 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 करते जाएंगे, और इंटरनेशनल की बात हो तो थ्री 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 करके कॉमा लगाते जाना है। ठीक है, और अगर इसके बारे में आप कहो कि इसको और अच्छे से खूब सारे एग्जाम्पल लेकर बताया जाए, अगर आपको नहीं समझ आता है तो कमेंट बॉक्स में बताना है। हम किसी दिन इस पे एक SPECIAL CLASS लगा के पूरा भी कर सकते हैं, पहले भी कर चुके हैं, दोबारा भी कर सकते हैं अगर आप लोग चाहते हो तो, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। आगे है इस चैप्टर में हमारे पास एस्टिमेशन। एस्टिमेशन या फिर एस्टिमेट करना किसी चीज़ को, मतलब राउंड ऑफ कर देना। देखो एस्टिमेशन की तो हमारी डेली लाइफ में भी बहुत इंपॉर्टेंस है। आप मान लो कहीं आप मार्केट गए हो या आपके जो पेरेंट्स हैं वो मार्केट गए हैं और उनको कुछ सामान लाना है, और तो वो थोड़ा आइडिया लगाते हैं ना कि भाई हमें इतना सामान लाना है तो कितनी मनी की हमें ज़रूरत है, तो थोड़ा सा आइडिया अगर वो लेकर चले तो उसी के अकॉर्डिंग वो मनी लेकर चलते हैं। उसी तरह मान लो कि अगर आपके, आपकी बर्थडे पार्टी है और आप अपने फ्रेंड्स को बुलाना चाहते हो तो उसमें भी एक एस्टिमेशन लगा के चलते हो, भाई मेरे टेन फ्रेंड्स हैं तो हो सकता है टेन ट्वेल्व के अराउंड आए, या फिर हो सकता है कोई बाहर गया हो तो एट आए। तो आप क्या प्रिपरेशन करके रखते हो कि ट्वेल्व और टेन के बीच की हम प्रिपरेशन कर लेते हैं, हो सकता है इतने फ्रेंड्स आए। तो इसीलिए जो एस्टिमेशन है ना वो डेली लाइफ में तो ज़रूरी है ही, और इस चैप्टर में भी उसकी इम्पोर्टेंस है, ठीक है। एग्जाम में भी उससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं हमारे पास। तो कैसे करना है बच्चों इसको, एस्टिमेशन को? एस्टिमेशन क्या है, इसमें अलग-अलग स्टेप है। कई बार आपसे पूछा जाता है कि estimate to the nearest ten बताओ, कभी नियरेस्ट हंड्रेड बताना है, कभी आपको कहते हैं नियरेस्ट थाउजेंड बताओ, या कई बार ऐसा भी होता है कि आपको कोई एस्टिमेशन ना बताए कि भाई आपको टेन हंड्रेड या थाउजेंड करना, सीधा कहे एस्टिमेट कर दो। तो अगर आपको कोई सीधा कहता है ना एस्टिमेट कर दो, तो आपको जो इसमें सबसे बड़ा नंबर है, मतलब जो उसमें सबसे बड़ी वैल्यू है, उसके अराउंड आपको एस्टिमेट करना है। जैसे कि यहाँ पर थाउजेंड है तो थाउजेंड के अराउंड आप इसको एस्टिमेट करेंगे। फिर आप ये मत सोचना कि टेंस के कर देते हैं या हंड्रेड के कर देते हैं, तो वो नहीं करना है। स्टैंडर्ड रूल ये कहता है कि जो मैक्सिमम वैल्यू है वो ही राउंड ऑफ होगी, ठीक है। मैक्सिमम प्लेस इसमें जो है वो ही राउंड ऑफ होगा, ध्यान रखना, ठीक है। तो इसमें बार-बार ऐसे पूछने की जरूरत नहीं है कि कौन सा प्लेस राउंड ऑफ करना है, नहीं लिखा हुआ तो सबसे बड़े वाला प्लेस को राउंड ऑफ कर दो, ठीक है। चलिए अब इसमें देखते हैं कि टेंस पे कैसे राउंड ऑफ करना है हमें। नंबर है हमारा, क्या नंबर है, one four five three. Place हमें ये वाला करना है राउंड ऑफ। टेंस तो यही है ना, टेंथ नियरेस्ट टेन पूछा हुआ है, तो नंबर आपको करना है फाइव जो टेंस प्लेस पर है। तो इस नंबर से पहले वाला नंबर देखो, पहले वाला नंबर अगर फाइव या फाइव से ज़्यादा है, क्या है, फाइव और मोर देन फाइव, ठीक है, फाइव या फिर मोर देन क्या है, फाइव है, तो ये जो नंबर है ये बन जाएगा ज़ीरो, ऑब्वियसली राउंड ऑफ करेंगे तो, और जिस प्लेस को राउंड ऑफ करना है वो नंबर एक इंक्रीज हो जाता है, मतलब हमें क्या करना होता है, नेक्स्ट नंबर लेना होता है अगर फाइव और फाइव से ज़्यादा है तो।
अगर लेस देन फाइव है, less than five, less than five का मतलब है वन टू थ्री फोर है, तब हम प्रीवियस नंबर लेते हैं, फिर हम एक बढ़ाते नहीं है, फिर हम क्या करते हैं, ये वाला प्लेस तो ज़ीरो हो ही जाएगा, साथ ही साथ ये जो नंबर है वो वो का रहे, वो ही रहेगा, ठीक है। तो हम फिर उसको क्या करेंगे, नेक्स्ट नंबर पर नहीं लेकर जाएंगे क्योंकि वो पाँच से कम है। अब यहाँ पर देखो थ्री है, थ्री तो हमारे पास लेस देन फाइव है, तो लेस देन फाइव है तो हम क्या लिखेंगे, वन फोर फाइव को फाइव लिखेंगे और ये बन जाएगा ज़ीरो, ठीक है। उससे जो प्लेस हमें राउंड ऑफ करना है सिर्फ वहीं तक वैल्यू रहेंगी, उसके बाद वाले सारे प्लेसेस क्या हो जाएंगे, ज़ीरो हो जाएंगे। ध्यान बस ये रखना है कि उससे पहले वाला प्लेस पाँच या पाँच से ज़्यादा है उसकी वैल्यू, तो एक बढ़ा देना, नहीं तो वैसे का वैसा रहेगा। तो अगर हम इसको ऐसे एक नंबर लाइन पर दिखाएं, हालांकि 1450 को तो नहीं दिखा सकते, लेकिन अगर हम 50 और 60 के बीच में दिखाएं, 50 और 60 के बीच में, तो यहाँ पर कहीं हमारे पास 55 होगा, ये 54 हो जाएगा, ये 53, यहाँ 52 और ये 51। तो ये जो 53 आप देख रहे हो कि 5 से छोटा है तो ये 50 पे राउंड ऑफ हो गया। और अगर ये 5 से बड़ा होता, मतलब 56 होता, 57 होता, तो हम इसको 60 पे राउंड ऑफ कर देते, मतलब 3 को बना देते 0 और 5 में एक इंक्रीज करके 60 कर देते, ठीक है। तो अब हमारा बनेगा ये, क्योंकि ये 5 से कम है। अगर 5 से ज़्यादा होता, मान लो मैं यहाँ 5 7 लिख देती हूँ, 5 से ज़्यादा लिख दिया मैंने वंस प्लेस पे, तो हम क्या लिखते, 1 4, फिर ये 5 क्या होता, एक नंबर इंक्रीज हो जाता और ये हो जाता 0, तो ये फिर राउंड ऑफ होकर हो जाता 1460। ठीक है बच्चों, चलें आगे। और भी हैं ऐसे, नियरेस्ट 10 था, अब नियरेस्ट 100 लेंगे हम और उसी तरह फिर 1000 लेंगे ताकि तीनों तरीके की आपकी प्रैक्टिस हो जाए, ठीक है। अब यहाँ पर बात हो रही है 100 की। 100 प्लेस पर पहले देख लेते हैं कि है क्या। 100 प्लेस है हमारा ये, ठीक है। इसको राउंड ऑफ करना है, इससे पहले वाले नंबर पर नज़र डालेंगे, नंबर है 7 और 7 हमारे पास है मोर देन 5, तो मोर देन 5 है तो हमें क्या करना है, एक इंक्रीज कर देना है, तो 8 में एक बढ़ाएंगे तो 9 आ जाएगा, बाकी दोनों प्लेस पर 0। अभी मैंने कहा कि जिस प्लेस को राउंड ऑफ करना वहीं तक नंबर लिखे जाएंगे, आगे आप लोग क्या रख दोगे, 0, ठीक है। तो 8 बन गया 9, वो क्यों बना, क्योंकि जो 7 था वो 5 से ज़्यादा था। अगर यहीं पर ये 5 से कम होता, मान लो ये 4 होता, तो हम इसको राउंड ऑफ कैसे करते, 9 8, 8 का 8 ही रहता और बाकी 0 हो जाते, क्योंकि ये 4 क्या है, 5 से कम है। और अगर 5 आ जाता इसकी जगह तो भी हम नेक्स्ट नंबर पर जाते, ठीक है। ये बना हमारा। एक बार 1000 का और देख लेते हैं।
थाउजेंड में है बच्चों, हमें क्या करना है, नियरेस्ट थाउजेंड्स करना है। तो इस नंबर में पहले देख लो कि थाउजेंड्स प्लेस कौन सा है, तो five three five five two, तो थाउजेंड प्लेस हो गया ये। इससे प्रीवियस वाला नंबर फाइव, और हमने कहा था कि फाइव और मोर देन फाइव, या तो पाँच हो या पाँच से ज़्यादा हो, दोनों ही केस में इस नंबर को एक इंक्रीज कर दिया जाएगा। तो ये बनेगा five four zero zero zero. कितना बन जाएगा, five four zero zero zero. यही हमारा राउंड ऑफ है टू नियरेस्ट थाउजेंड। ठीक है, पता चला। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास एस्टिमेट सम और डिफरेंस। अब इनका सम, यहाँ पर सम दिया हुआ है तो सम को हमें एस्टिमेट करना है। अब यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ कि कौन से प्लेस पर एस्टिमेट करना है, तो मैंने आपको कहा था कि अगर ना गिवन हो कि कौन से प्लेस पर एस्टिमेट करना है तो जो हाईएस्ट वैल्यू है उसी को एस्टिमेट करना है। तो मतलब हम थाउजेंड प्लेस पर एस्टिमेट करेंगे। अब देख रहे हो आप यहाँ पर थाउजेंड प्लेस पर फाइव है, उससे पहले वाला नंबर टू है जो लेस देन फाइव है, तो हम इसको एस्टिमेट करके क्या लिखेंगे, फाइव का फाइव रहने देंगे, बाकी सब ज़ीरो कर देंगे। ठीक है, अब यहाँ पर है हमारे पास सेवनटीन थाउजेंड, क्या है सेवनटीन थाउजेंड, तो सेवनटीन थाउजेंड पर आप डायरेक्ट इसको क्या टेन थाउजेंड पर लोगे तो आपको पता है कि ये नंबर एक इंक्रीज हो जाएगा, टू बन जाएगा, और सेवन जो है क्योंकि फाइव से ज़्यादा है तो ज़ीरो बन जाएगा और ये टू बन जाएगा। लेकिन सेवनटीन थाउजेंड क्या है, ट्वेंटी थाउजेंड से कम है, तो हम इसमें क्या सेवनटीन थाउजेंड को राउंड ऑफ करेंगे और इससे पहले वाला नंबर देखेंगे। पहले वाला नंबर क्या है, यहाँ से नाइन है, नाइन क्या है, फाइव से ज़्यादा है, तो ये नंबर एक इंक्रीज हो जाएगा। तो हम क्या लिखेंगे इसको, बाकी सब तो बन जाएंगे ज़ीरो, सेवन बन जाएगा एट और ये आ जाएगा एटीन थाउजेंड। तो seventeen thousand nine hundred eighty six को राउंड ऑफ करके हमने लिख दिया एटीन थाउजेंड। ऐड करोगे इसको तो ये बन जाएगा यहाँ से ट्वेंटी थ्री। अगर कुछ बच्चे इसको ऐसे लिख देते हैं ना फाइव थाउजेंड और इस वन को राउंड ऑफ करते हैं, अब सेवन बड़ा है तो वन को राउंड ऑफ करेंगे तो ये टू बन जाएगा, बाकी सब ज़ीरो हो जाएंगे, और ट्वेंटी लिखकर ऐसे इसको राउंड ऑफ करेंगे तो आंसर ये भी सही है। लेकिन कई बार टीचर क्या सोचते हैं, जो नियरेस्ट आंसर है वो निकलना चाहिए, तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड में तो बहुत फ़र्क है, है ना, तो इसीलिए आपका जो एग्जैक्ट आंसर रहेगा वो ट्वेंटी थ्री, बट गलत इसको भी नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये बना हमारा, क्योंकि सेवनटीन थाउजेंड था तो seventeen thousand nine hundred eighty six है, तो उसके पास का जो नियरेस्ट राउंड ऑफ है वो एटीन थाउजेंड रहेगा, ट्वेंटी थाउजेंड थोड़ा उससे ज़्यादा दूर हो जाता है। ठीक है, तो चलो एक डिफरेंस का देखते हैं फटाफट। डिफरेंस में भी देखो क्या गिवन है, यहाँ से five thousand six hundred seventy three है, तो फाइव थाउजेंड को राउंड ऑफ करेंगे बच्चों, यहाँ पर सिक्स है जो फाइव से ज़्यादा है, तो ये फाइव में एक इंक्रीज कर देंगे तो ये सिक्स थाउजेंड हो जाएगा, ये हो जाएगा ज़ीरो ज़ीरो।
अब 436 तो 36 है तो 4 इसमें थाउज़ेंड वाली टर्म तो है ही नहीं तो 400 प्लेस पर कर दो। फोर पे इसको राउंड ऑफ़ करेंगे, इससे पहले वाला नंबर थ्री है जो फाइव से कम है तो ये फोर हंड्रेड हो जाएगा। ठीक है, माइनस कर देंगे ज़ीरो ज़ीरो सिक्स फाइव मतलब फाइव थाउज़ेंड सिक्स हंड्रेड आ जाएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़े। नेक्स्ट है हमारे पास एस्टिमेट द प्रोडक्ट. अब वैसे तो इसको मल्टीप्लाई करना बहुत मुश्किल है, मतलब टाइम कंज्यूमिंग है, लेकिन उसने कहा है कि एस्टिमेट करके इसको राउंड ऑफ़ करना है, तो एस्टिमेट करके तो बहुत ईजी है। क्या करना है, देखो इसको अगर हम राउंड ऑफ़ करें वन टू नाइन वन को, तो ये हमारे पास मान लो इस प्लेस पे हम राउंड ऑफ़ करते हैं थाउज़ेंड प्लेस पे, तो इससे पहले टू है, टू हमारा फाइव से कम है, फाइव से कम है ना, तो ये क्या राउंड ऑफ़ हो जाएगा, वन का वन रहेगा, बाकी सारी टर्म्स ज़ीरो हो जाएँगी। 592 जो प्लेस है यहाँ पर मैक्सिमम 100 है, 100 पर 5 वैल्यू है, इसको राउंड ऑफ़ करेंगे, इससे पहले वाला जो नंबर है वो 9 है, 9 तो 5 से ज़्यादा होता है, 9 5 से ज़्यादा है तो 5 बन जाएगा 6, ये वाला 5 बन जाएगा 6 और बाकी दोनों हो जाएँगे 0। अब देखो कितना इजी है इनका प्रोडक्ट निकालना, इजी है ना, मतलब हमें मल्टीप्लाई करना है 1000 को 600 से, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो बच्चों कितनी 50 इसके साथ लगा दो, ये हो गया हमारा राउंड ऑफ, आंसर आ गया। ठीक है, तो एस्टिमेशन क्या करता है, कैलकुलेशन को इजी बना देता है और बहुत जल्दी हम आंसर निकाल सकते हैं किसी भी चीज़ का। तो ये थे एस्टिमेशन का। अब आगे देखते हैं क्या है। आगे है एक्सपेंडेड ब्रैकेट्स। एक्सपेंडेड ब्रैकेट मतलब ब्रैकेट लगाकर इसको एक्सपेंड कर कर अगर हम सॉल्व करें तो हमारा क्वेश्चन क्या बन जाता है, इजी बन जाता है। कैसे बन जाता है, देखो 17 को हम लिख सकते हैं 10 प्लस सेवन, 109 को हम लिख सकते हैं 100 प्लस नाइन। ठीक है, अब क्या करना है, इस 10 को मल्टीप्लाई करना है इन दोनों नंबर्स से। तो 10 को मल्टीप्लाई किया हमने 100 से, प्लस 10 को मल्टीप्लाई किया 9 से, प्लस 7 को मल्टीप्लाई करना है 100 से और फिर 7 को करना है 9 से। तो 7 को मल्टीप्लाई किया 100 प्लस 7 को मल्टीप्लाई किया 9 से, तो ये हमारे पास बनेगा यहाँ से बच्चों 1000, ये हो जाएगा 90, ये हो जाएगा 700 और ये हो जाएगा हमारे पास कितना 63। अब इन सबको ऐड कर लो, ऐड करेंगे तो इनको ऐड करेंगे तो 1790 प्लस 63, इसको ऐड करेंगे तो 6581, ये हमारा आंसर बन जाएगा। ठीक है, तो एक्सपेंडेड ब्रैकेट्स का मतलब है कि जो नंबर आपको दे रखे हैं उसको एक्सपैंड करना, और फिर उनको मल्टीप्लाई करना, ठीक है? एक्सपेंडेड फॉर्म में लिखकर उनको मल्टीप्लाई करना। एक्सपेंडेड फॉर्म आपने अपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ी भी थी कि मान लो 234 है तो इसकी एक्सपेंडेड फॉर्म होगी 200 प्लस 30 प्लस 4। अब यहाँ पे तो क्योंकि इसके तीन फॉर्म बन रही है एक्सपेंड करके, तो तीन वाले तो आएंगे नहीं आपके, लेकिन इस तरह के ज़रूर आ सकते हैं जिसमें एक्सपेंड करके दो नंबर आते हैं, ठीक है, ताकि उनको मल्टीप्लाई करके आंसर को ईजिली निकाला जा सके, ठीक है। नेक्स्ट है इस चैप्टर में हमारे पास क्या है, रोमन न्यूमरल्स। रोमन न्यूमरल्स आपको पता है, रोमन न्यूमरल जो हम कैसे लिखते हैं, इस तरह से लिखते हैं। आपके क्लासरूम के बाहर भी इस तरह से नंबर लिखे रहते हैं ना, क्लास फर्स्ट है तो वन, फिर टू है तो टू, इस तरह से बने रहते हैं। तो रोमन न्यूमरल में क्या है, इसकी क्वालिटी ये है कि इसमें बच्चों ज़ीरो नहीं होता, एक तो वन से ही स्टार्ट होती है ये, तो वन, दो लगा दिए तो दो हो गए, तीन लाइनें लगा दी तो तीन, उसके बाद एक वी बनाकर उसके लेफ्ट में वन कर दिया तो वो फोर को रिप्रेजेंट कर रहा है, वी फाइव को करता है, फिर six seven eight nine ten, X जो है वो टेन को रिप्रेजेंट करता है। उसी तरह एल जो है वो fifty, C hundred, D five hundred और एम बनाता है थाउजेंड। क्या बनाता है एम? थाउजेंड को रिप्रेजेंट करता है। अब लेकिन इसमें जब आप नंबर लिखते हो ना तो कुछ रूल आपको फॉलो करने पड़ते हैं। क्या रूल फॉलो करने पड़ते हैं? फर्स्ट उसमें यह है कि if a symbol is repeated its value is added as many time is occur. ठीक है, अगर एक नंबर को हम रिपीट करते हैं तो उसकी वैल्यू भी वैसे ही रिपीट होती जाती है। जैसे मैंने वन लिखा तो ये वन है, दो लगा देंगे तो दो हो जाएगा, तीन लगा देंगे तो तीन हो जाएगा, तीन अगर लगा दिया तो थ्री बन गया ये। लेकिन मोर देन थ्री टाइम्स भी नहीं लिख सकते आप, ऐसा नहीं है कि वन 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 करते करते आप टेन तक पहुंच जाएंगे। तीन से ज़्यादा बार किसी नंबर को रिपीट नहीं कर सकते हैं। ठीक है, कितनी बार रिपीट कर सकते हैं? तीन बार रिपीट कर सकते हैं। तो if a symbol is repeated its value added as many time as it occur. दूसरा है if a symbol is not repeated more than three times. ठीक है, कोई भी जो सिंबल है वो तीन से ज़्यादा बार रिपीट नहीं हो सकता, but the symbol V L D never repeated. ये जो तीन सिंबल है ना, कौन कौन से, तीनों ही फाइव के ही मल्टीपल हैं। ये फाइव है, ये फिफ्टी है और ये है फाइव हंड्रेड। ये तीनों ही रिपीट कभी नहीं होते। फाइव का एक एग्जाम्पल लेकर देख लेते हैं। देखो फाइव क्या होता है, वी। अगर फाइव दो बार रिपीट हो जाएगा तो टेन बन जाएगा, और टेन के लिए तो हमारे पास सिंबल है एक्स, तो हम डायरेक्ट एक्स लगाएंगे ना, फाइव फाइव क्यों लिखेंगे। उसी तरह फिफ्टी और फिफ्टी को दो बार लिखोगे तो हंड्रेड बन जाएगा, तो हंड्रेड का भी हमारे पास सिंबल है। फाइव हंड्रेड और फाइव हंड्रेड को बच्चों हम दो बार रिपीट करेंगे थाउजेंड बनेगा, थाउजेंड का भी सिंबल है, तो इनको रिपीट करने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि इनके से रिलेटेड सिंबल्स तो हैं हमारे पास। ठीक है, आगे है, if symbol of smaller value is written to the right of symbol of greater value its value get added. कि अगर एक बड़ा नंबर है जैसे फाइव है और उसके साथ एक छोटी वैल्यू उसके राइट साइड में लिखी जाती है तो वो वैल्यू ऐड हो जाती है, ठीक है। तो v का मतलब है फाइव, इसका मतलब है वन, तो ये दोनों ऐड हो जाएंगे और सिक्स बनेगा, तो ये सिक्स को रिप्रेजेंट करता है। उसी तरह अगर कोई एक नंबर है और उसकी जो छोटी वैल्यू है वो बड़ी वैल्यू के लेफ्ट साइड में है तो माइनस हो जाती है। कैसे? V फाइव है, इसके लेफ्ट साइड में हमने वन लिख दिया, तो लेफ्ट में वन लिखा है तो फाइव में से वन माइनस हो जाएगी और ये बनेगा फोर, ठीक है। तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है? फोर को। तो अगर बड़ी वैल्यू के साथ में छोटी वैल्यू राइट साइड में है तो उसको ऐड कर देना और छोटी वैल्यू लेफ्ट साइड में है तो उसको माइनस कर देना, ठीक है। ये बना हमारा। उसके बाद आगे कुछ और भी हैं दो तीन पॉइंट। इसमें ये है the symbol V L D are never written to the left of the symbol of greater value, ठीक है, क्योंकि ये कभी सब्ट्रैक्ट नहीं होते हैं तो कभी भी ग्रेटर वैल्यू के लेफ्ट साइड में ये नहीं लिखे जाते हैं। साथ ही साथ symbol one can be subtracted, one जो है वो फाइव और टेन में से ही सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं। ये, ये वाली चीज़ बहुत खास है क्योंकि जब बच्चों को बोला जाता है ना कि आप नाइन्टी नाइन लिखिए तो बच्चे क्या करते हैं, हंड्रेड में से एक माइनस किया, हंड्रेड होता है सी और उसमें से ऐसे एक माइनस करके क्या लिख देते हैं नाइन्टी नाइन, और वो क्या होता है, गलत होता है, क्योंकि ये यहाँ पे लिखा हुआ है कि वन जो है वो फाइव और टेन में से ही सिर्फ सब्ट्रैक्ट हो सकता है, तो नाइन्टी नाइन ऐसे बना दिया तो फिर गड़बड़ है और वो गलत है। बहुत सारे बच्चे बनाते हैं और आप में से भी कई करते होंगे ये काम। देखो सिंबल एक्स जो है वो किस में से सब्ट्रैक्ट हो सकता है, एल एम और सी में से, ठीक है। किस किस में से हो सकता है, एल एम और सी में से हो सकता है सब्ट्रैक्ट टेन। तो ये थे कुछ रूल। अब फटाफट से कुछ रोमन नंबर लिखने देख लेते हैं कि कैसे लिखे जाते हैं। देखो सिक्सटी नाइन, सिक्सटी नाइन को हम लिख सकते हैं सिक्सटी प्लस नाइन, सिक्सटी का कोई सिंबल नहीं है तो इसको हम फिफ्टी प्लस टेन लिख देंगे, ठीक है। फिफ्टी का है हमारे पास एल और ऐड करना है ना तो इसके राइट साइड में लिखेंगे टेन, ये बन गया सिक्सटी। राइट साइड में लिखने से क्या बन गया, ऐड हो गया और सिक्सटी बन गया। नाइन के लिए क्या करना है, टेन में से एक माइनस लिख दूं, टेन में से एक माइनस, तो ये एल एक्स है, टेन होता है एक्स, माइनस करने के लिए वन को बच्चों लिखना है लेफ्ट साइड में, बन गया ये, ये क्या बना, एल एक्स वन एक्स, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। तो स्टेप बाय स्टेप करोगे तो गलतियां इसमें नहीं होंगी। अब जैसे नाइन्टी एट का देखो जल्दी से, नाइन्टी एट क्या बन सकता है आपका, हंड्रेड माइनस टू या फिर नाइन्टी प्लस एट कर लो। अब नाइन्टी को कैसे लिख सकते हैं, है ना, नाइन्टी को कैसे लिख सकते हैं, हंड्रेड माइनस टेन लिख सकते हैं। हंड्रेड होता है हमारे पास बच्चों सी, माइनस करने के लिए टेन को लेफ्ट साइड लिखेंगे तो ये हो जाएगा एक्स, ठीक है, प्लस एट को कैसे लिख सकते हैं, एट हो सकता है हमारे पास टेन माइनस टू या फिर फाइव प्लस थ्री भी होता है, ठीक है। टेन माइनस टू तो हम कम ही लिखते हैं क्योंकि टू माइनस नहीं करते उसमें से, तो ये इसको क्या लिखेंगे, एट को फाइव प्लस थ्री, तीन बार तो ऐड कर सकते हैं ना, तो फाइव प्लस थ्री, तो फाइव प्लस थ्री बन जाएगा हमारे पास वी, और वन टू थ्री ऐड करना है तो ये हो जाएगा X C V one two three, ये है नाइन्टी एट, ये बना हमारे पास नाइन्टी और ये बना एट, नाइन्टी एट, ठीक है। तो इस तरह से रोमन न्यूमरल्स की आपको क्या करनी है, अच्छी तरह प्रैक्टिस करनी है और कोई प्रॉब्लम हो तो उसको पूछना है। तो बच्चों ये थी आज की हमारी क्लास। अगर कोई ऐसा टॉपिक है जो और पूरा अच्छे से आपको समझना है तो फटाफट से कमेंट बॉक्स में बताना है, क्योंकि हमने ये रिवीजन करी है, क्योंकि ये चैप्टर हम बहुत बार कर चुके हैं, बट फिर भी कहूँगी कोई प्रॉब्लम है तो पूछना ज़रूर है, ठीक है। तो चलिए एक बार आप क्विज के क्वेश्चन देख लेते हैं और देखते हैं कि कितना आप लोग इनका आंसर कर पाते हैं। तो फर्स्ट है बच्चों यहाँ से, what is the difference between three digit greatest and smallest number, मतलब आपको ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर और स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर में डिफरेंस बताना है। What is the difference between three digit greatest and smallest number, बताइए क्या आएगा इसका डिफरेंस। चलिए नेक्स्ट है बच्चों, which of the following is correctly written according to international number system, ठीक है, कौन सा यहाँ से करेक्ट लिखा हुआ है इंटरनेशनल सिस्टम के अकॉर्डिंग। इंटरनेशनल सिस्टम अभी हमने पढ़ा था ना कि थ्री थ्री करके उसमें क्या लगे होते हैं, कॉमास लगे होते हैं। तो यहाँ देखो ध्यान से कि थ्री थ्री करके कॉमास कहाँ लगे हुए हैं और कौन सा सही है। चलिए नेक्स्ट है हमारे पास, which of the following is correct representation of 89 in Roman numerals. यहाँ से कौन सा 89 को करेक्टली रिप्रेजेंट कर रहा है।
चलिए बच्चों, ये हुए क्वेश्चंस, अब इनके आंसर्स देखेंगे। Difference between greatest three digit number और स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, तो ग्रेटेस्ट थ्री डिजिट नंबर ये हो गई और स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर ये है, दोनों का डिफरेंस कितना आएगा 899, और 899 है हमारा ऑप्शन बी। तो करेक्ट आंसर यहाँ से बना हमारा ऑप्शन बी। नेक्स्ट है बच्चों यहाँ से, which of the following is correctly written according to international system. तो इंटरनेशनल सिस्टम में थ्री थ्री करके कॉमास लगते हैं, तो फर्स्ट में देखो थ्री थ्री, फिर लास्ट में दो ही बचे तो ऑब्वियसली दो ही रहेंगे, थ्री नहीं है तो ज़बरदस्ती नहीं लगाने हैं, दो हैं तो काफ़ी हैं। यहाँ पर देखो थ्री है फिर दो हैं तो ये नहीं हो सकता, यहाँ पर थ्री है फिर एक है तो ये भी नहीं हो सकता, या वन है स्टार्टिंग में ही फिर थ्री थ्री है तो ये भी गलत है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है यहाँ से, करेक्ट ऑप्शन। नेक्स्ट है हमारे पास, which of the following is correctly represent 89 in Roman numeral. तो 89 को हम क्या लिखेंगे, 80 प्लस 9, 80 को हम लिख देंगे 50 प्लस 30, ठीक है, और 9 को पता है आप 10 माइनस 1 लिख सकते हो, 50 के लिए एल और 30 के लिए 10 10 10, मतलब एक्स एक्स एक्स, और 9 के लिए 10 में से एक माइनस करना है, माइनस के लिए लेफ्ट साइड में लिखते हैं तो लेफ्ट में लगा दिया हमने, तो L X X one X जो कि है ऑप्शन ए। तो करेक्ट आंसर यहाँ से बना ऑप्शन ए। तो बच्चों ये हुए आज के हमारे क्वेश्चंस, ठीक है, और आज का हमारा टॉपिक। कल की क्लास में भी हम नेक्स्ट चैप्टर का करेंगे, बट आपको बताना है इस चैप्टर में अगर कुछ और ख़ास चीज़ है जो आपको करनी है तो, ठीक है। तो मिलेंगे बच्चों कल की क्लास में कुछ और नई चीज़ों के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।